नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस मॉडल पेपर भाग ब के मोस्ट इंपोर्टेंट 30 क्वेश्चनों के बारे में। दोस्तों भाग ब से संबंधित एक वीडियो पहले भी अपलोड किया जा चुका है, अगर अभी तक आपने यह वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक जरूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको Rajasthan police model paper part B के मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं। First question है आपके सामने, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2018 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन आपके सामने अमिताभ बच्चन, विनोद खन्ना, देविका रानी, भूपेन हजारिका। ध्यान देना दोस्तों, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया है अमिताभ बच्चन को, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों दादा साहेब फाल्के पुरस्कार भारत सरकार की ओर से दिया जाने वाला एक वार्षिक पुरस्कार है जो किसी व्यक्ति विशेष को भारतीय सिनेमा में उसके आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है। और आपको याद रखना है दोस्तों, यह कब प्रारंभ हुआ था? तो यह प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में। मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है ये, आपको याद रखना है कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो यह पहली बार किसको दिया गया था? तो यह भी याद रखना है दोस्तों, देविका रानी, भारतीय अभिनेत्री देविका रानी को पहली बार यह पुरस्कार मिला था। और अमिताभ बच्चन को छियासठवें क्रम का यह पुरस्कार मिला है और पैंसठवें क्रम का जो पुरस्कार मिला था वो मिला था विनोद खन्ना को। दोस्तों इस पुरस्कार के अंतर्गत 10 लाख रुपए और एक स्वर्ण कमल दिया जाता है, यह भी ध्यान आपको रखना है। दोस्तों वीडियो के अंत में आपसे एक जीके का question भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक बिना स्किप किए देखिएगा अगर आप राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो। अगला question है, सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट question है। ऑप्शन आपके सामने 1930, 1956, 1957, 1920। तो दोस्तों सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1930 ईस्वी में, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों एक सीधा सा question पूछा जाता है कि सीवी रमन को किस क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला? तो आपको याद रखना है भौतिक विज्ञान क्षेत्र में। तो इसका उत्तर क्या होगा? भौतिक विज्ञान क्षेत्र में। और इनका जो पूरा नाम है वो दोस्तों चंद्रशेखर वेंकटरमन है। किसके लिए मिला? सीवी रमन को प्रकाश के प्रकीर्णन पर उत्कृष्ट कार्य के लिए वर्ष 1930 में भौतिकी का प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और उनका आविष्कार है दोस्तों उनके नाम पर रमन प्रभाव के नाम से जाना जाता है। रमन प्रभाव, आपने नाम सुना होगा, रमन प्रभाव, ये इन्हीं के नाम पर जाना जाता है। साथ ही दोस्तों मैं इनसे रिलेटिव कुछ और फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ कि इन्हें मिला था उन्नीस सौ चौपन में भारत रत्न, भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार भारत रत्न उन्नीस सौ चौपन में सीवी रमन को मिला था। और उन्नीस सौ सत्तावन में इन्हें मिला था अंतर्राष्ट्रीय लेनिन शांति पुरस्कार, जो कि सोवियत संघ रूस के द्वारा दिया जाता है। तो ये कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट थे, आपको ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट question पर। अगला question है, इसरो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है नई दिल्ली, बेंगलुरु, हैदराबाद, मुंबई। तो दोस्तों इसरो का मुख्यालय स्थित है बेंगलुरु में, यानी कि इस question का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बेंगलुरु है दोस्तों, ये कर्नाटक की राजधानी है। दोस्तों आपको ये टर्म दिखाई दे रहा है इसरो, इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है दोस्तों इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हिंदी में कहते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। तो दोस्तों इसका मुख्यालय तो हो गया बेंगलुरु कर्नाटक में। इसकी स्थापना कब हुई थी? ये मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है, स्थापना आपको याद रखनी है दोस्तों। स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। कब हुई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। और इसके वर्तमान में प्रशासक या अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर के सिवान। कौन है? डॉक्टर के सिवान। ये कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट थे जो आपको याद रखने हैं, क्योंकि यहाँ से question पूछ लिए जाते हैं। दोस्तों इन 30 question में से आपके कुल कितने question राइट होते हैं यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और किस आपकी तैयारी चल रही है यह भी आपको पता चल जाएगा। तो यह कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। नेक्स्ट question है, भारत में हाल ही संपन्न पशुओं की जनगणना में वर्ष 2012 की तुलना में कितनी वृद्धि दर्ज की गई? तो ये दर्ज की गई है 4.63%, यानी कि इस question का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, भारत के प्रथम अंतर्राष्ट्रीय सहकारी व्यापार मेले का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो दोस्तों प्रथम अंतर्राष्ट्रीय सहकारी व्यापार मेले का आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। कहाँ पर किया गया? नई दिल्ली में, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट question पर। अगला question है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एफ ए टी एफ ने किस देश को फरवरी 2020 तक अपनी ग्रे लिस्ट में रखने का फैसला किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पाकिस्तान को। किसको? पाकिस्तान को, यानी कि इस question का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ध्यान देना दोस्तों, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान देश को फरवरी 2020 तक अपनी ग्रे लिस्ट में रखने का फैसला किया है। मोस्ट इंपोर्टेंट question है और आपको याद रखना है। अगला question है, मुंबई के कौन से सलामी बल्लेबाज प्रथम श्रेणी क्रिकेट वनडे में दोहरा शतक जड़ने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय बन गए हैं? तो दोस्तों ये है यशस्वी जायसवाल, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है। ये मुंबई के सलामी बल्लेबाज है जिन्होंने अभी दोहरा शतक जड़ा है प्रथम श्रेणी वनडे क्रिकेट में। तो याद रखना है यशस्वी जायसवाल। अगला question है, राजस्थान राज्य की सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य के साथ लगती है? तो दोस्तों राजस्थान राज्य की सर्वाधिक लंबी सीमा लगती है मध्य प्रदेश के साथ। किसके साथ? मध्य प्रदेश के साथ, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अच्छा, अगर question पूछा जाए कि कुल कितनी सीमा लगती है मध्य प्रदेश के साथ, तो आपको याद रखना है 1600 किलोमीटर। कितनी लगती है? 1600 किलोमीटर। अगर question पूछा जाए कि सबसे कम किसके साथ लगती है राजस्थान की सीमा, तो या आपको याद रखना है 89 किलोमीटर, जो कि पंजाब के साथ लगती है। 89 किलोमीटर पंजाब के साथ सबसे कम और सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश के साथ लगती है। तो चलते हैं नेक्स्ट question पर। अगला question है, आगरा की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन आपके सामने बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी, इनमें से कोई नहीं। तो आगरा की स्थापना की थी सिकंदर लोदी ने, यानी कि इस question का बी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट question है और अक्सर प्रतियोगी परीक्षा में ये पूछा जाता है। नेक्स्ट question है, किस दिन महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा शुरू की थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट question है और बहुत बार एग्जाम में यह पूछा गया है। दांडी यात्रा है वो कब शुरू की थी महात्मा गांधी ने? तो याद रखना दोस्तों 12 मार्च 1930 को यह शुरू की थी। अगर question पूछा जाए कि यात्रा कहाँ से शुरू की थी, तो याद रखना दोस्तों साबरमती आश्रम अहमदाबाद में स्थित है, जो साबरमती आश्रम वहां से 12 मार्च 1930 को दांडी यात्रा शुरू की थी। साबरमती आश्रम से लेकर दांडी तक पहुंचने में 24 दिन लगे थे। यह भी question पूछा गया है कि यह कुल कितने दिनों की यात्रा थी? 24 दिनों की यात्रा थी। और ये जो दूरी थी दोस्तों ये थी 322 किलोमीटर। कितनी थी? 322 किलोमीटर। और महात्मा गांधी के साथ उनके उन्यासी समर्थक साथ में थे। कितने? उन्यासी समर्थक साथ में थे। और जैसे ही महात्मा गांधी दांडी नामक स्थान पर पहुंचते हैं, वहां पर जाकर नमक कानून तोड़ते हैं। नमक कानून कब तोड़ा यह भी ध्यान रखना दोस्तों, 6 अप्रैल 1930 को, और इसी दिन से शून्य अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये मोस्ट इंपोर्टेंट दांडी यात्रा से संबंधित फैक्ट है जो कि अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट question है, भारत के किस राज्य को स्पाइस गार्डन के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन आपके सामने गुजरात, राजस्थान, केरल, कर्नाटक। तो दोस्तों स्पाइस गार्डन के नाम से जाना जाता है केरल को, यानी कि इस question का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला question है, संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? सबसे बड़ा पुष्प, तो इसका उत्तर हो जाएगा रफलेशिया। कौन सा? रिफ्लेशिया, यानी कि इस question का बी ऑप्शन राइट है। ये तो दोस्तों सबसे बड़ा पुष्प हो गया। अगर question पूछा जाए कि सबसे छोटा पुष्प कौन सा है, सबसे छोटा पुष्प कौन सा है, तो इसका उत्तर होगा वुल्फिया। क्या होगा? वुल्फिया, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट question पर। अगला question है कि इस खेल का परिसर कोर्स कहलाता है? कोरस। ऑप्शन आपके सामने golf, ice hockey, softball, baseball. तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। गोल्फ जो खेल है इसका परिसर है वो कोर्स कहलाता है, यानी कि ए ऑप्शन राइट है। अगला question है, विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान किस देश का है? इंपॉर्टेंट question, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया तो ध्यान रखना है। सबसे छोटा जो लिखित संविधान है वो है अमेरिका का, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट है। अगर बात करें सबसे बड़ा लिखित संविधान तो वो है अपना देश भारत का। किसका? भारत का सबसे बड़ा है और सबसे छोटा है अमेरिका का लिखित संविधान। तो इस question का ए ऑप्शन राइट है। अगला question है, हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में भारत का स्थान कितना है? तो दोस्तों भारत का स्थान है 104, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट है। 104 भारत का फीफा रैंकिंग में स्थान है। नेक्स्ट question है, आर्थिक नियोजन किस सूची में है? तो दोस्तों आर्थिक नियोजन यह है समवर्ती सूची में। किस सूची में? समवर्ती सूची में, यानी कि इस question का सी ऑप्शन राइट है। आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची में है। अगला question है, ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो दोस्तों बहुत बार यह एग्जाम में question पूछा गया है कि ग्यारहवीं अनुसूची है ये किससे संबंधित है, तो आपको याद रखना है पंचायती राज से संबंधित है। किससे संबंधित है? पंचायती राज से ग्यारहवीं अनुसूची संबंधित है। अगला question है, मौलिक कर्तव्य किस भाग में है? तो दोस्तों मौलिक कर्तव्य यह है भाग चार क में। किसमें है? भाग चार क में, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर करें। अगर आप राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस यूट्यूब चैनल पर राजस्थान पुलिस से संबंधित Part -B व पार्ट सी से रिलेटिव मॉडल पेपर आपको मिलते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
अगला question है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस देश से लिए गए हैं? तो ध्यान देना दोस्तों, राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व है ये लिए गए आयरलैंड से, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, आयरलैंड से। नेक्स्ट question है, नेक्स्ट question है, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? इंपॉर्टेंट question है दोस्तों, महिला सदस्यों की संख्या अक्सर पूछी जाती है, तो आपको याद रखना है भारतीय संविधान सभा में महिलाओं की संख्या थी पंद्रह, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। अगर बात करें कुल कितने सदस्य थे, तो कुल सदस्य थे तीन सौ नवासी, थ्री एटी नाइन। नेक्स्ट question है, किससे संबंधित बीमारी जानने हेतु ईसीजी का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों ईसीजी का प्रयोग किया जाता है हृदय से संबंधित बीमारी को जानने के लिए, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। किससे संबंधित? हृदय से संबंधित। दोस्तों ईसीजी है, इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। क्या है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। और यह हृदय से संबंधित बीमारी जानने हेतु प्रयोग में आती है। अगला question है, एक गाड़ी की गति को मापने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपके सामने बैरोमीटर, थर्मामीटर, स्पीडोमीटर, ओडोमीटर। तो दोस्तों एक गाड़ी की गति को मापने के लिए स्पीडोमीटर का प्रयोग किया जाता है, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट question पर। अगला question है, हरित क्रांति किसके बढ़े हुए उत्पादन से संबंधित है? तो दोस्तों हरित क्रांति है ये किसके बढ़े हुए उत्पादन से संबंधित है? ऑप्शन आपके सामने है, चावल, चाय, चीनी, गेहूं। तो इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, हरित क्रांति गेहूं के बढ़े हुए उत्पादन से संबंधित है। दोस्तों इसका प्रारंभ किसने किया था? अगर question पूछा जाए विश्व में इसका प्रारंभ किसने किया था, तो याद रखना दोस्तों Norman Borlaug. Norman Borlaug, Norman Borlaug को इस हरित क्रांति का प्रारंभ करने के कारण ही नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। अगर question पूछा जाए कि भारत में इसकी शुरुआत किसने की थी, तो याद रखना दोस्तों एम एस स्वामीनाथन। किसने की थी? एम एस स्वामीनाथन। कब प्रारंभ की थी? उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में, उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। तो ये कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट हरित क्रांति से संबंधित फैक्ट थे जो आपको याद है रखने हैं। अगला question है, अग्निशामक में कौन सी गैस प्रयोग में होती है? यानी कि अग्निशामक में कौन सी गैस प्रयोग में आती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। C O two carbon dioxide gas अग्निशामक में प्रयोग में आती है।
अगला question है, स्टेनलेस स्टील किसका मिश्रण है? स्टेनलेस स्टील है दोस्तों, ये है लोहा और क्रोमियम का मिश्रण। किसका मिश्रण है? लोहा और क्रोमियम का, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट question पर। नेक्स्ट question है, सिस्मोग्राफ द्वारा क्या मापा जाता है? इंपॉर्टेंट question है और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि सिस्मोग्राफ द्वारा क्या मापा जाता है। तो दोस्तों सिस्मोग्राफ द्वारा मापा जाता है भूकंप की तीव्रता। भूकंप की तीव्रता। दोस्तों विज्ञान की वह शाखा जिसमें भूकंपों का अध्ययन किया जाता है उसे कहते हैं सिस्मोलॉजी। क्या कहते हैं? सिस्मोलॉजी। इस सिस्मोग्राफ शब्द से भी आप याद रख सकते हैं, सिस्मोलॉजी। विज्ञान की वह शाखा जिसमें भूकंप का अध्ययन किया जाता है उसे कहते हैं सिस्मोलॉजी, और भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है सिस्मोग्राफ द्वारा। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट question है, कौन सा ग्रह वलय युक्त है? बहुत ही इंपॉर्टेंट question है और आपको याद रखना है। वलय युक्त ग्रह कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने है बुध, शनि, बृहस्पति, मंगल। तो इसका बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। जो दोस्तों शनि ग्रह है इसके चारों ओर क्या है? वलय पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? वलय। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, शनि सूर्य से छठा ग्रह है। जैसे बात करें बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, इस तरह सूर्य से छठा जो ग्रह है वो है शनि। और बृहस्पति हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह और शनि दूसरा सबसे बड़ा ग्रह। सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? शनि। दोस्तों इन वलयों के कारण शनि को सौरमंडल का सबसे सुंदर ग्रह कहा जाता है। अगर question पूछा जाए कि सौरमंडल का सबसे सुंदर ग्रह कौन सा है तो याद रखना शनि। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो आपको याद रखने हैं। अगला question है, मलेरिया का कीटाणु क्या होता है? ऑप्शन आपके सामने है वायरस, बैक्टीरिया, प्लाज्मोडियम, कवक। तो दोस्तों मलेरिया का कीटाणु होता है प्लाज्मोडियम, यानी कि इस question का सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों मलेरिया का कीटाणु प्लाज्मोडियम नामक परजीवी प्रोटोजोआ होता है। मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। जब दोस्तों ये मादा एनाफिलीज मच्छर काटता है तो इसके पास परजीवी प्लाज्मोडियम होता है जो हमारे शरीर में छोड़ देता है, जिसके कारण हमें मलेरिया हो जाता है। इस मच्छर के काटने से होता है मादा एनाफिलीज मच्छर। नेक्स्ट question है, खून का थक्का बनाने में कौन सा विटामिन जिम्मेदार है? ऑप्शन आपके सामने vitamin E, vitamin A, vitamin B, vitamin K. तो दोस्तों खून का थक्का बनाने में विटामिन के जिम्मेदार है, यानी कि इस question का डी ऑप्शन राइट है। बहुत बार यह question एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको ध्यान रखना है विटामिन के खून का थक्का बनाने में जिम्मेवार है।
नेक्स्ट question है, विटामिन ए का सबसे उत्तम स्रोत क्या है? इंपॉर्टेंट question है और आपको ध्यान रखना है, विटामिन ए का सबसे उत्तम स्रोत है वो है गाजर, यानी कि इस question का ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। क्या नाम है? रेटिनॉल। दोस्तों अगर बात करें गाजर इसका सबसे उत्तम स्रोत है। अन्य स्रोत के बारे में बात करें तो मांस, मछली, अंडा, दूध, पनीर, मक्खन इत्यादि विटामिन ए के अन्य प्रमुख स्रोत है। दोस्तों विटामिन ए शारीरिक वृद्धि और विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है, यह भी आपको ध्यान रखना है, शारीरिक वृद्धि और विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है। तो अब बात करते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो में जो आपसे question पूछा गया था। आपसे question पूछा गया था कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ। ऑप्शन आपके सामने थे 1919, 1930, 1931, 1932। तो दोस्तों गांधी इरविन समझौता हुआ था 1931 ईस्वी में, यानी कि इस question का सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों एक्यूरेट डेट मैं आपको बता देता हूँ, 4 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था। अब बात करते हैं दोस्तों question ऑफ द डे के बारे में। आज का question है इलेक्ट्रॉनिक शहर किसका भौगोलिक उपनाम है। मोस्ट इंपोर्टेंट question है और इसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है कि इलेक्ट्रॉनिक शहर किसका भौगोलिक उपनाम है। ऑप्शन है जयपुर, बेंगलुरु, पुणे, दिल्ली। तो इसका जवाब वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। आपको यह वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ शेयर करें। अगर अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक भी ज़रूर करें और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।